हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर आपका स्वागत है इस क्लास में, जिसमें आज आप पढ़ने वाले हैं class 4 के Sanskrit Sudha की कार्य पुस्तिका और उसका चैप्टर पढ़ेंगे ग्यारहवां से एकादश पाठ है, यानी ग्यारहवां से पढ़ने का मतलब है ग्यारह पढ़ेंगे, बारह पढ़ेंगे और तेरहवां चैप्टर तक एक साथ पढ़ेंगे। इससे पहले हमने एक से लेकर के दस तक हमने इसके पाठ पढ़ा दिए आपको, उनकी लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपने नहीं देखा तो आप वहाँ से देख सकते हैं या सर्च करके देख सकते हैं। ठीक, तो शुरू करते हैं ग्यारहवें पाठ से। एकादश पाठ है सूक्तियाँ, यानी इसमें सूक्तियाँ दी गई हैं। सूक्तियों से मतलब होता है कुछ ऐसी कोटेशन, ऐसे नियम होते हैं जो जीवन जीने के लिए होते हैं, जो आपको याद रखने चाहिए और उनका अनुसरण भी करना चाहिए। कुछ ऐसे सूत्र जो हमारे जीवन जीने की राह दिखाते हैं और उनका अनुसरण करना पड़ता है हमको। अगर आप करेंगे तो आप बहुत हद तक जो है आपके सब आचार विचार अपने आप सही होते जाएंगे। तो शुरू करते हैं फर्स्ट से। उच्चारण कृत्वा लिखत, केवल करना क्या है इसमें, आपको पढ़ना है और लिखना है उसी चीज़ को। हम आपको उसका एक बार फिर मीनिंग बताते जाएंगे। इसके इससे पहले इसकी बुक पढ़ी थी, उसमें हमने आपको ये पढ़ाया था, वहाँ भी इसका मीनिंग बता दिया था। तो फर्स्ट इसमें सूक्ति ये दी गई, आचार परमो धर्म। इसका मतलब क्या होता है, लिखना इसी को देख के यहाँ लिखना है, इतना तो कार्य कराया गया। लेकिन आप इसका मतलब भी समझिएगा कि आचार्य परमो धर्मा का मतलब होता है जो आपका आचरण है वही आपके लिए परम धर्म है, यानी सर्वोच्च धर्म क्या है कि आपका आचरण कैसा है, आप कितने सदाचारी हैं, कितने दुराचारी हैं, ये निर्भर करता है केवल। आप सदाचारी हैं, अच्छे हैं, तो आपका समझिएगा धर्म वही है। तो आचार्य परमो धर्मा का मतलब है कि आपका जो आचरण है वही आपका आपके लिए सर्वोच्च धर्म है। विद्या ददात विनयम, इसका मतलब क्या होता है, अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप बिल्कुल विनयशील होंगे। अब ऐसा नहीं है जो आदमी अनपढ़ होते हुए विनयशील ना हो, होते वो भी हैं, लेकिन अगर एक आदमी जिसके पास किसी चीज़ की विद्या है तो वह बहुत ही विनम्रशील व्यक्ति होना चाहिए। मतलब आपके पास कोई टेक्नोलॉजी है, कोई ज्ञान है, कोई युक्ति है जिसका यूज करके आप लोगों का भला कर सकते हो, तो आप निश्चित रूप से विनयशील होंगे। विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम, यहाँ पर यह कहा गया जो विद्याधन है वही सभी धन धनों में मुख्य और सबसे उच्च धन कहा गया है। क्यों कहा गया, इसका मतलब क्या है कि एक ऐसा धन होता है जिसका कभी विभाजन नहीं किया जा सकता, और एक ऐसा धन होता है जिसे आप जितना बांटोगे आपके पास उतना ही बढ़ेगा। पैसे के विपरीत चलता है विद्याधन। पैसा आप जितना खर्च करोगे उतना आपके पास कम होता चला जाएगा, और विद्याधन को आप जितना लोगों को और बताओगे तो आपका उतना ही अच्छा और होता चला जाएगा। इसका मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए आपको कोई गणित के सवाल अच्छे से आते हैं अब आप वो क्वेश्चन किसी और को पढ़ा रहे हैं तो दूसरा भी सीख रहा है और आपके और ज़्यादा अच्छे होते चले जाएंगे। आप किसी चीज़ को जितने ज़्यादा बार किसी को पढ़ाएंगे, आपकी जो पढ़ाने की क्षमता है या बताने की जो प्रोसेसिंग है वो उतनी ही अच्छी होती चली जाएगी और उसे कोई बांट नहीं सकता। ऐसा नहीं आपके को मान लो कोई एक बहुत अच्छी विद्या आती और किसी को अगर आप बता देते हैं तो क्या आपकी छिन थोड़ी जाएगी, दूसरा व्यक्ति भी समझ गया, वो भी उससे काम चला सकता है। इसीलिए कहा गया विद्याधनम सर्वधन प्रधानम, विद्याधन ही सभी धनों में मुख्य है। सत्यमेव जयते का मतलब होता है कि आप कितना भी कुछ भी कर लीजिएगा, अंत में विजय विजय जो होती है, जीत जो होती है, वो सत्य की ही होती है। विद्वान सर्वत्र पूजते का मतलब होता है जो आदमी विद्वान है, जिसके अंदर विद्वता है, विद्वानों वाले गुण हैं और विद्वानों वाली बात करता है, उसकी हर जगह इज्जत होती है, हर जगह उसको सम्मान मिलता है। लोभ पापस्य कारण, इसका मतलब ये होता है लोभ ही पाप का कारण होता है। बहुत से लोगों को देखा होगा आपने, लोभ करते करते आगे बढ़ते हैं और एक बार वह बहुत ही विनाश के रास्ते पर पहुंच जाते हैं या उनका वहां से विनाश होना शुरू हो जाता है। ये सब क्यों हुआ था? अगर ज़्यादा लोभ ना किया होता तो हम ऐसे रास्ते पर चल के ना आते। लोभ करिएगा लेकिन लोभ की भी एक सीमा होती है, अधिक लोभ मत करिएगा, तो लोभ ही पाप का कारण है। मातृ देवो भवा का मतलब है जो हमारे माता पिता हैं वो देवी देवता के समान है, उनका सम्मान करिए, उनको पूजिए। शीलम परम भूषणम, शीलम परम भूषणम मीन्स ये होता है कि शील का मतलब क्या होता है, एक होते हैं शील और बेशील यानी निर्दयी दुष्ट प्रकृति लोग। तो आप शीलवान होने चाहिए, अर्थात लोगों पर दयावान होने चाहिए, वो ही आपका सबसे अच्छा आभूषण कहा जाएगा। यानी आपकी सबसे अच्छी ज्वेलरी क्या है कि कितने अच्छे से आप लोगों से बातचीत करते हैं, कितना अच्छा आपका लोगों के साथ व्यवहार है। श्रद्धावान लभते ज्ञानम, श्रद्धावान लभते ज्ञानम का मतलब ये हो गया कि अगर आप श्रद्धावान हैं तो आपको ज्ञान जल्दी प्राप्त होगा और आप ज्ञानवान बन जाएंगे। तो श्रद्धा आपके अंदर होनी चाहिए दूसरे लोगों के प्रति। और नेक्स्ट इसमें है कि सर्वे भवन्तु सुखना, एक श्लोक है आपका, सर्वे भवन्तु सुखना सर्वे भद्राण पश्यन्त माँ कश्चित बम भा पवित करके इस प्रकार से एक श्लोक है, उसमें से एक ही लाइन ली। इसका मतलब ये है कि सर्वे भवन्तु सुखना का सभी जीव जंतु सुखी रहे, ऐसी हमारी कामना होनी चाहिए। माता भूमि पुत्रो अहम पृथिव्या, इसका मतलब है कि माता हमारी जो पृथ्वी है वो हमारी माँ के समान है और हम उसके पुत्र के समान हैं। ये इसकी अंतिम सूक्ति थी। तो ये वो सूक्तियां हैं जो हमें पता होनी चाहिए और हमें अधिक से अधिक इसमें से दो चार ऐसी सूक्तियां भी हैं जिनका अनुसरण अपने जीवन में करना चाहिए। तो ये था पाठ 11वां, जिसमें केवल ये सूक्तियां दी गई थी और उस खाली जगह में उन्हीं सूक्तियों को हमें भरना था। तो हमने उसका आपको मीनिंग भी पढ़ाया है। देखते हैं अगला चैप्टर 12वां।
और अंतिम चैप्टर इसी में बारहवां है, द्वादश पाठ है, अस्माकं देश यानी हमारा देश। ये आपका एक चैप्टर है, आपने किताब में इसको पढ़ा है, वहाँ से भी आपने बहुत कुछ सीखा होगा। और यहाँ पर देखिएगा ये कार्य पुस्तिका से, यानी इसमें कुछ आपको खाली जगह भरने के लिए सवाल पूछे जाएंगे। पहला सवाल इसमें ये अस्माकं देशा क्रीदशा अस्ति, इसका मतलब हमारा देश कैसा है। क्रीदश मीन्स कैसा, देश माने देश जानते, अस्माकं मीन्स हमारा, तो हम, हमारा देश बहुत ज़्यादा सुंदर है, तो वही हमें लिखना है अस्माकं देशा अतीव शोभनम अस्ति। पर्वतराज हिमालय भारतस्य कस्मिन् भागे अस्ति, इसका मतलब ये पर्वतराज हिमालय भारतस्य मीन्स भारत के, षष्ठी विभक्ति एक वचन, काकी के संबंध कारक, कस्मिन् भागे अस्ति। देखो और यहाँ पर भागे लिखा हुआ, भाग ना लिख कर इन्होंने भागे क्यों लिखा, ये सप्तमी विभक्ति एक वचन, माँ मतलब मैं और ऊपर के लिए ये आता है, सप्तमी विभक्ति एक वचन होता है, ठीक है। और तो ये लिखा हुआ पर्वतराज हिमालय भारतस्य कस्मिन् भागे अस्ति, पर्वतराज हिमालय भारत के किस भाग में है, तो हम केवल कस्मिन् की जगह लिख देंगे उत्तर भाग, और सब कुछ जैसा तैसा उतार देंगे, पर्वतराज हिमालय भारतस्य उत्तर भागे अस्ति। नदीषु का प्रमुखा अस्ति, नदीषु, अब देखो यहाँ नदीषु लिखा हुआ, इसका मतलब ये जितनी नदियां उन सभी में, अर्थात सप्तमी विभक्ति बहुवचन का प्रयोग यहाँ पर हुआ है। नदीषु यानी सभी नदियों में कौन सी नदी प्रमुख है, तो हम लिखेंगे लिखेंगे नदीषु गंगा प्रमुखा अस्ति, सभी नदियों में गंगा नदी प्रमुख है, यहाँ पर गंगा लिखेंगे। भारत से दक्षिण भागे का अस्ति, भारत के दक्षिण भाग में क्या, देखो यहाँ भी भागे आया हुआ, तो इसका मतलब ये है सप्तमी विभक्ति एक वचन में आ रही है, तो सप्तमी विभक्ति एक वचन आप लगाएंगे। तो हम लिखेंगे भारत दक्षिण भागे हिंद महासागर अस्ति, भारत के दक्षिण भाग में हिंद महासागर है। सर्वे जना कथम बसंत, सर्वे जना कैसे रहते हैं, तो हम लिखेंगे सर्वे जना स्नेह पूर्वकम बसंत, हमारे देश के सभी लोग स्नेह पूर्वक रहते हैं। का कश शब्दायाम प्रश्न निर्माणम करोति, ये कह रहे का और कश लगा करके इन शब्दों का आप निर्माण प्रश्न बनाइएगा। जैसे भारत देशे अतीव शोभनम अस्ति, भारत देश बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, तो हम लिखेंगे का अतीव शोभनम अस्ति, कौन अधिक सुंदर है। तो हम भारत की जगह चाहोगे तो का भी लगा सकते हो, कस दोनों लगा करके सवाल एक ये लिख सकते हैं कि भारत भारत देशे कस्य अस्ति, कैसा है, तो अति शोभनम हो जाएगा। या हम भारत को हटा दें तो का अतीव शोभनम अस्ति, कौन अति सुंदर लग रहा है, बहुत सुंदर कौन है, ऐसे ही प्रश्न बना सकते हैं। भारतस्य उत्तर भागे हिमालय अस्ति, तो भारतस्य उत्तर भागे का अस्ति, भारत के उत्तर भाग में क्या है। उत्तर प्रदेश से राजधानी लखनऊ अस्ति, तो हम इसमें प्रश्न बनाएंगे कस्य राजधानी लखनऊ अस्ति, किसकी राजधानी लखनऊ में है। ठीक, ऐसे करके सवाल बन गया। हिमालय पर्वतराज अस्ति, हिमालय का अस्ति, हिमालय क्या है, या ये कहते हैं का पर्वतराज अस्ति, पर्वतराज कौन है, तो ये भी कह सकते थे, यानी का और कश दोनों लगा करके सवालों को बनाया जा सकता था।
अब अगले सवाल में क्या है, अधुना लिखतान शब्दान मानचित्र यथोचितम लिखत। ये जो शब्द दिए गए ये मानचित्र में अपनी यथास्थान यानी मानचित्र में ये लिखने के उत्तर भाग किधर है, भारत के दक्षिण भाग किधर है, हिमालय किधर है, पूर्व भाग किधर है, पश्चिम भाग किधर है, पाकिस्तान किधर है और म्यांमार किधर है। तो एक आपको यहाँ पर मैप गिवन है, उस मैप में आपको बताना है ये सब चीज़ें किधर है। तो देखो उत्तर भाग है और पूर्व में पश्चिम में पड़ने वाले, देखो पश्चिम भाग भारत का इधर होता है, इधर ही पाकिस्तान है, इधर ये उत्तर भाग है, ये हिमालय है, ये पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पूर्वी भाग है, इधर ही म्यांमार है और दक्षिण भाग में केवल ये आपका दक्षिण भाग है और इधर ही हिंद महासागर है, हिंद महासागर भरवाया नहीं गया है। और यहाँ पर जो शब्द दिए गए इनके हमें बहुवचन बना दिए, जैसे धर्म को धर्मा हो जाएगा, छात्र छात्रा हो जाएगा, जन जना हो जाएगा, पाठ पाठा हो जाएगा, बालक बालका हो जाएगा। इस प्रकार से इनके एक वचन से बहुवचन भी संस्कृत में हम बना सकते हैं, आप नोट कर सकते हैं। तो ये था चैप्टर 12। अब देखते हैं इसके बाद चैप्टर 13, क्योंकि बहुत थोड़ा थोड़ा दिया गया इसलिए हम आपको इकट्ठे दो दो तीन तीन चैप्टर की कार्य पुस्तिका को करा रहे। अब देखते हैं इसका चैप्टर तेरहवां क्या है। तेरहवां चैप्टर त्रयोदश पाठा, तेरह को संस्कृत में कहते हैं त्रयोदशः, तीन और दस तेरह। भारत भक्ता यानी भारत के भक्त लोगों के बारे में आपको इसमें पढ़ा होगा। ये कविता थी, तो कविता पूर्यता मतलब पहले कविता को पूरा करना है। तो वयम बालिका भारत भक्ता, वयम बालिका भारत भक्ता, हम सब लड़के भारत भक्त हैं, हम सब लड़कियां भारत भक्त हैं। वयम ही सर्वे भारत भक्त, हम सभी भारत भक्त हैं। पृथ्वी स्वर्गम जेतुम सकता, पृथ्वी और स्वर्ग जीतने की हमारे अंदर शक्ति है। वयम बालिका भारत भक्ता, वयम बालिका भारत भक्ता, हम सब लड़के भारत भक्त हैं, हम सब लड़कियां भारत भक्त हैं। हष्ट मानसा पुष्ट शरीरा, हष्ट मानसा पुष्ट शरीरा, भूर पठामो भूर लिखामो, हम लोगों के मन स्वस्थ हैं, हम लोगों का शरीर स्वस्थ है, बहुत पढ़ते हैं, बहुत लिखते हैं, उसके बाद हम जनहित की सेवाओं में, लोगों की सेवा में लग जाते हैं। भविता स्मो जनहित नियुक्ता, और उसके बाद हम लोगों की सेवा में लग जाते हैं। तो आपने ये कविता पढ़ी होगी, तो यहाँ पर केवल उस कविता को खाली जगह में भरना था। और यहाँ पर निर्देशानुसारम परिवर्तित, निर्देश के अनुसार परिवर्तन कीजिएगा। यानी ये क्या लिखा हुआ है कि यथा अयम आवाम वयम, मैं, हम दोनों, हम सब, एक वचन, दो वचन, बहुवचन, ठीक है, ये आपके सर्वनाम होते हैं। यहाँ पर प्रथमा विभक्ति बालक, बालको, बालिका की लिखनी थी, और यहाँ प्रथमा विभक्ति जैसे बालिका की, बालिका, बालिके, बालिका, ठीक, बालक एक वचन, बालको दो वचन, बालिका बहुवचन। लड़कियों के लिए बालिका, ला पर छोटी की मात्रा लगेगी केवल, और कोई फर्क नहीं, लेकिन यहाँ बालिका और यहाँ बालिके हो जाएगा। इसी प्रकार से इसमें दो और दिए गए हैं, तो भक्त भक्ते भक्ता और सुवीर सुवीरे सुवीरा, यानी बलवान, हम बलवान हैं, हम सब बलवान हैं, हम दोनों बलवान हैं और हम सब बलवान हैं। इस प्रकार से इनको कर सकते हैं।
और तेरहवें पाठ में थोड़ी और एक्सरसाइज है कि पाठानुसारम उत्तरम लिखत, पाठ के अनुसार हमें उत्तर लिखने है कि के भारत भक्ता, तो वयम ही सर्वे भारत भक्ता। भारत भक्त कौन है? तो हम लिखेंगे वयम ही सर्वे भारत भक्ता, हम सब लोग भारत भक्त हैं। भारत भक्ता के संत। तो देखो जो पहला सवाल था वही दूसरा सवाल है, भारत भक्त कौन है, तो इसमें हमें वही लिखना था वयम ही सर्वे भारत भक्ता, लेकिन हमने यहाँ पर जो लिख दिया वो वाला आंसर हमको लिखना था इसमें वयम कृदिशा। तो यहाँ भी हम यही लिख देते वयम ही सर्वे भारत भक्ता, लेकिन हमने लिख दिया सुधीरा सुवीरा हष्टमानसा पुष्ट शरीरा चा भारत भक्ता। तो हमने ये लिखा भारत भक्त कैसे हैं कि धैर्यवान है, बलवान है, मन से स्वस्थ है, शरीर से स्वस्थ है, तो ये हमने इसमें लिख दिया। के जीतुम सकता, क्या जीतने की उनके अंदर शक्ति, तो हम लिखेंगे पृथ्वीयम स्वर्गा जीतुम शकता, पृथ्वी और स्वर्ग जीतने की शक्ति है। के सुधीरा वयम सुधीरा, हम सब धैर्यवान हैं। सुधीरा मीश धैर्यवान, तो क्या कौन धैर्यवान है, तो हम लिखेंगे वयम सुधीरा, हम सब धैर्यवान है। वयम कृदिशा, हम सब कैसे हैं, तो वही दूसरे वाले का हमने यहाँ भी लिखा हुआ सुधीरा सुवीरा हष्ट मानसा पुष्ट शरीरा, हम सब लोग ऐसे हैं। भारत भक्ता कुत्र नियुक्ता, हम लोग कहाँ नियुक्त हो जाते हैं ये सब करने के बाद, तो इसमें लिखना है आपको भारत भक्ता भविता स्मो जनहिते नियुक्ता। उसके ये पढ़ने लिखने सब के बाद हम लोग लोगों की भलाई में लग जाते हैं। और अंतिम क्वेश्चन है ये प्रदत्त रूपाण पुनः लिखत। प्रदत्त रूपाण पुनः लिखत का मतलब है जैसा दिया गया आपको वैसा ही लिखना है। जैसे विभक्ति एक वचन, दो वचन, बहुवचन। विभक्ति हमारी शब्द है हमारा पृथ्वी, पृथ्वी का एक वचन पृथ्वी, दो वचन पृथव्यो, तीन वचन पृथव्या, और इसी चीज को फिर लिखना है तो वो तो आप लिख सकते हो, सेम सेम जैसा का तैसा लिखना है। और यहाँ पर एक इसी प्रकार से और भी है स्वर्ग का, तो सेम जैसा इसमें लिखा हुआ प्रथम प्रथम वही आपको लिखना, कि उन्होंने कहा है कि आपको पुनः लिखना है, आपको ऐसा नहीं आगे लिखना है। एक प्रथमा विभक्ति, द्वितीय विभक्ति, तृतीय विभक्ति दी गई नहीं, हमें प्रथमा विभक्ति को ही पुनः लिखना है, तो कंफ्यूज करने की जरूरत नहीं है। तो ये था चैप्टर 13 तक की कार्य पुस्तिका संस्कृत सुधा की। आशा करता हूँ आपने समझ पाया होगा। इस क्लास में इतना ही। That's all. जय हिंद, जय भारत।